आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अरबी की एक ऐसी नई और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी रेसिपी। arbi ki sabji या फिर अरबी की भुजिया आपने कई बार बनाया होगा, लेकिन एक बार मेरे इस तरीके से दाल वाली अरबी की रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा। यकीन मानिए आपको ये बहुत पसंद आएगा और आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इसे हम बनाना शुरू करते हैं। दाल अरबी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम ये अरबी लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पे 200 ग्राम ये मसूर का दाल लिया है। आप चाहे तो दाल की क्वांटिटी अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। वैसे हम जितना अरबी लेंगे ना उतना ही दाल भी लेंगे और इस रेसिपी के लिए हम मसूर का दाल ही यूज़ करेंगे। मसूर की दाल के साथ ये बहुत ही टेस्टी बनता है। साथ ही यहाँ पे हम एक medium size का टमाटर लेंगे और एक medium size का प्याज भी लेंगे। अब सबसे पहले ये जो अरबी है ना, इसे हम छील कर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि अगर आपकी स्किन थोड़ी भी सेंसिटिव है तो इसे छीलने से पहले आप अपने हाथों के ऊपर सरसों का तेल ज़रूर से लगा लें। इससे क्या होगा कि इसे छीलने वक्त आपके हाथों में बिल्कुल भी खुजली नहीं होगी। देखिए, इसके ऊपर जो भी छिलके थे ना, वो बहुत ही आसानी से निकल चुके हैं। इसे छीलना बहुत ही आसान है। अब इसे हम इस तरीके से चाकू की मदद से गोलाई में कट करेंगे, या फिर आप चाहे तो आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसे लंबाई में भी कट कर सकते हैं। और बस सेम तरीके से ही सभी अरबी को छील कर इसे इस तरीके से गोलाई में कट करके इसे हम पानी की मदद से धो लेंगे। अब सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करके इसमें करीब हम तीन से चार बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। देखिए, थोड़ी देर में ही तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम करीब एक चौथाई छोटी चम्मच राई के दाने डालेंगे। देखिए, थोड़ी देर में ही राई के दाने भी अच्छे से चटक चुके हैं। तो अब इसमें हम दो से तीन तेज पत्ता और एक सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। बस दो से तीन सेकंड के लिए इसे भी पकने देंगे और अब इसमें हम ये कटे हुए अरबी को डालेंगे और थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए हाई फ्लेम पे ही करीब इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए भुनेंगे, या फिर जब तक कि ये जो अरबी है ना, उसका जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन ना हो जाए। ये देखिए, करीब तीन से चार मिनट में अरबी का जो कलर है ना, वो चेंज होना स्टार्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम एक medium size के प्याज को ऐसे स्लाइस में कट करके डालेंगे और करीब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए और भुनेंगे, या फिर जब तक कि प्याज और अरबी दोनों का कलर अच्छे से फ्राई होकर गोल्डन ना हो जाए। देखिए, थोड़ी देर में ही प्याज का कलर भी चेंज होना स्टार्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, जिससे कि नमक का जो टेस्ट है ना, वो अरबी के अंदर तक जा सके, और इसे करीब हम एक से दो मिनट के लिए और भुनेंगे। अरबी को भुनते हुए मुझे यहाँ पे पूरे पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हैं प्याज और अरबी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें हम एक medium size के टमाटर को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालेंगे और इसे भी हम करीब एक मिनट के लिए भुनेंगे ताकि टमाटर का जो भी कच्चापन है वो पूरी तरह से निकल जाए और थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाए। देखिए, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो इसमें करीब हम डेढ़ छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। साथ ही इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तीखापन के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। वैसे लाल मिर्च आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे ताकि मसाले जले नहीं, और लगातार चलाते हुए मसालों को करीब हम दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे। इसमें आप चाहे तो अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। फिलहाल मैंने इसमें धनिया पाउडर नहीं डाला है।
देखिए, दो से तीन मिनट में ही मसाले बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। आप इसके कलर को देखिए, पूरी तरह से चेंज हो चुका है। तो अब इसमें हम ये मसूर का दाल डालेंगे। तो दाल को पहले हम दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद ही इसमें हम डालेंगे। और हमें यहाँ पे दाल को ज़्यादा फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस कुछ सेकंड के लिए एक बार मसालों के साथ इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद तुरंत इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें पूरे 4 कप पानी डाला है, मतलब कि मैंने इसमें 1 लीटर पानी का यूज़ किया है। लेकिन आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी पतली ग्रेवी पसंद हो तो। लेकिन इतने दाल के लिए इतना पानी एकदम परफेक्ट है। गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम थोड़ी देर के लिए हाई रखेंगे ताकि इसमें जल्दी से जल्दी उबाल आना स्टार्ट हो जाए। देखिए, थोड़ी देर में इसमें उबाल भी आना स्टार्ट हो चुका है। तो अब इसे हम ढक देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम करके इसे करीब हम 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे, या फिर जब तक कि दाल और अरबी दोनों ही अच्छे से पक ना जाए। इसे पकाते हुए मुझे यहाँ पे पूरे 15 मिनट हो चुके हैं। तो एक बार ढक्कन हटा के इसे हम चेक करेंगे। तो देखिए, अब ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, दाल भी पूरी तरह से गल चुका है और अरबी भी ऑलमोस्ट पकने ही वाला है। तो इस स्टेज पे अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये जीरा पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच इसमें हम काली मिर्च पाउडर डालेंगे। हमें इसमें गरम मसाला डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक बार इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे और फिर से इसे ढक कर करीब इसे हम मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट के लिए और पकाएंगे। ये देखिए, अब ये दाल अरबी पूरी तरह से बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं ये दिखने में ही कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और आप इसकी कंसिस्टेंसी को देखिए, एकदम परफेक्ट है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना, थोड़ी सी और भी गाढ़ी हो जाएगी, तो इससे ज़्यादा इसे हम गाढ़ा नहीं करेंगे। गैस को ऑफ करके इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं। आप ये बहुत ही टेस्टी और एकदम मज़ेदार सी दाल अरबी को चाहे तो गर्मा गर्म रोटी या फिर चाहे तो राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सबके साथ ही ये बहुत ही टेस्टी लगता है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यकीन मानिए, बड़े तो क्या बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे और आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे।
फ्रेंड्स, अगर मेरी आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।